नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चानल शम्बो साउंड पर आज हम डीजे और लाइव सेटप के बारे में एक और हमें जो खराबी होती है पावर डिस्टुबिटर बोर्ड में उसका हम खयाल कैसे रखे उसकी केर कैसे करे और उसमें जो आचारक हमें कही दिक्कत आती है रणिंग प्रोग्राम में उससे कैसे बचे इस बारे में आज हम डिसकस करेंगे इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्स्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्स्राइब करें साथी बेल आइकन को इनेबल कर दीजिए ताकि आने वाली हरी वी सब्सक्राइब करते हो तो भी यही सारी बातों का खयाल आपको रखना पड़ेगा तो यह देखिए हमारे सेटप का यह त्री फेज वाले जेनेरेटर पर चलने वाला डिस्रीबिटर बोर्ड है और इस पर सेम लोड करने के लिए एंप्लिफायर ठीक तरह से लगाई हुए है तो हमें क्या करना एे फ़एली बात कि हर दो साल इसारे प्लक ड़ declined करने है क्योंकि इसमें खरावी की आशनका दो संग के बाद काफी जादा बढ़ती है और उससे पहले हर किसी महईने में अगर दो चार प्रोग्राम करने के बाद या हम इस तरह से पीन निकालेंगे कुछ पीन्स पर हमें यहां पर कार्बन जमा हुआ दिखाई देगा कुछ काला नजर आएगा तो हमें मार्केट से 10 रुपे में ऐसा पेपर मिल जाता है पॉलिश पेपर मांगना है आपको किसी भी हार्डवेर की दुकान पर और इस 10 रुपे के पेपर से आप पूरे आपके दिस्टुबिटर बोर्ड की केर कर सकते हो तो आपको करना क्या है सारे प्लग निकाल लेने है उनमें से कुछ प्लग्स पर यहां पर कार्बन जमा हुआ दिखाई देता है अब मेरे सिस्टम में मैं हर बार चेक करता हूँ इसलिए इस पर कार्बन जमा नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत मैंने पॉलिश पेपर से घिसा हुआ आपको यहां पर दिखाई देगा तो आपको ऐसे पॉलिश पेपर से बस उस कार्बन को गीज देना है सारी साइड कार्बन से क्लीन करने के बाद आप उसे दुबारा अपने जगह पर लगा दीजिए और इस तरह से आप जनरली पाच ओर्डर के बाद हर पाच काम करने के बाद पाच ओर्डर अपनी सेट अप की करने के बाद ये बार बार कीजिए ताकि किसी running program में आपको कोई दिक्कत ना हो जैसे कि बहुत बार हो जाता है कि चालू प्रोग्राम में किसी amplifier का current गाइब हो जाता है या फिर amplifier के आवाज में दिक्कत आना शुरू हो जाती है वो होता है power fluctuation की वज़े से और किसी separate एक amplifier को हो रहा है मतलब उसके power plug में problem आ गई है तो इससे बचने के लिए system का नाम खराब होने से बचने के लिए हमें जरूर करना चाहिए और आप इसका सही इस्तमाल अपने setup के लिए करें तो दोस्तो यही सब था आज के वीडियो में तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे जरूर comment section में बताईए साथी वीडियो को like और share जरूर कीजे चैनल को subscribe कीजे मिलते हैं आगले वीडियो में